क्या हापुर नगरपाली का सीट पर चलेगा बस्पा का पुश्पा राज नमस्कार में रिश्मी पांडी और आप देख रही हैं हापुर हल चल अपने शेत्र से जुड़ी हाट छोटी बड़ी खबर को सबसे पहले जानने के लिए सब्सक्राइब कर लीजे आपका अपना च चुशील नगर के नाम से ये नया जिला बनाया अभी हापुर NCR में आता है ये रास्टी राजधानी दिल्ली से महट साथ किलोमीटर के दायरे में है हापुर जिले में तीन नगरपालिका वा एक नगर पंचास सीट है बात करें यदि प्रत्याशियों की तो भाजपा ने इस बार नगरपालिका चेयर्मैन पत पर सोमती केन को मिदवार बनाया है तो वहीं गटबंदन ने पूझा वा कॉंग्रेस ने पूर्व विदायक वा चेयर्मैन धरमपाल सिंग की पुत्री मानवे सिंग को चुनावी मैदान में उता रहा है वहीं बसपा से 2017 में विदा पहुच कर अपने लिए प्रचार प्रसार कर रही है उत्तर प्रदेश के हापुर में दूसरे चरण के तहट 11 माई को नगर निकाई चुनाव कर आए जाएंगे हापुर नगरपालिका सीट पर इस बार कुल 2,24,961 मदाता अपने अधिकार का प्रियोग करेंगे 13 माई को न प्रदेशले चुनावों के परणाम की तो इस बार टककर बसपा की पुषपा देवी वा भाजपा की सुमती केन के बीच हो सकती है लेकिन क्या हापुर में चलेगा बसपा का पुषपा राज या फिर चलेगा सुमती केन वा कमल का जागउ यह तो आने वाला वक्त ही बता पाएगा बरहाल इस कबर को लेकर आपका क्या कुछ कहना है क्या राय आप रखते हैं कमेंट में जरूर बताएं और देखते रहें आपका अपना चैनल हापुल हल्चवर